नमस्कार शिक्षार्थियों, नैदानिक एवं उपचारात्मक पोषण की व्याख्यान श्रृंखला में आपका स्वागत है। उपचारात्मक आहार के इस व्याख्यान के दूसरे भाग में हम विभिन्न प्रकार के उपचारात्मक आहारों के बारे में बात करेंगे। <clears throat> उपचारात्मक आहार के कई प्रकार हैं। इसको हम अस्पताल आहार भी कह सकते हैं क्योंकि अस्पतालों में विभिन्न प्रकार के रोगियों के लिए विशिष्ट उपचारात्मक आहार बनाए जाते हैं जो उन रोगियों को उस रोग की स्थिति में दिए जाते हैं। यह आहार मूलतः दो प्रकार का होता है। पहला है सामान्य या नियमित आहार और दूसरा है संशोधित आहार, जो मॉडिफाइड डाइट होती है। संशोधित आहार भी दो प्रकार का हो सकता है, तरल और नरम। तरल आहार में हम रोगी को उसकी स्थिति के हिसाब से स्पष्ट तरल आहार या पूर्ण तरल आहार देते हैं। तो आइए जानते हैं कि यह विभिन्न आहार किस प्रकार के होते हैं। पहले बात करेंगे सामान्य आहार व नियमित आहार की। सामान्य आहार वह होता है जिसमें एक स्वस्थ व्यक्ति द्वारा खाए गए सभी पद, खाद्य पदार्थ शामिल होते हैं। यह मूलतः रोगी के पोषक आवश्यकताओं के अनुरूप होता है, जो उसका आरडीए होता है, ताकि उसके पोषक तत्वों की इष्टतम मात्रा उसे प्रदान की जा सके। इसमें रोगी के भोजन में किसी प्रकार का प्रतिबंध नहीं होता और वह संतुलित और पौष्टिक होता है। मूलतः यह अस्पताल में भर्ती उन रोगियों के लिए होता है जिनमें रोगी जिसमें रोग की स्थिति के अनुसार किसी प्रकार का उपचारात्मक संशोधन की को प्रस्तावित नहीं किया जाता। और ध्यान देना चाहिए कि ऐसे आहार में ऊर्जा में हम 10 प्रतिशत की कमी करें, क्योंकि अस्पताल में रोगी आरामदायक स्थिति में होता है तो उसका जो ऊर्जा व्यय होता है वह कम होता है, तो इसलिए हम उसको सामान्य से 10 प्रतिशत कम ऊर्जा देते हैं। और अस्पताल में एक सामान्य आहार आमतौर पर 16 से 2000 किलो कैलोरी प्रतिदिन प्रदान करता है, जिसमें 60 से 80 ग्राम प्रोटीन शामिल होता है। कई लाभ हैं इस तरह के आहार देने के लिए अस्पताल में भर्ती रोगियों को। यह आहार विशेष आहार नहीं होता है। इस तरह रोगी को एक मनोवैज्ञानिक संतुष्टि मिलती है कि वह बहुत गंभीर रोग से ग्रस्त नहीं है। यह संतुलित होता है, जिससे रोगी की सभी पोषण आवश्यकताएं पूरी होती हैं। इसकी योजना बनाने में बहुत ज़्यादा प्रयास नहीं करने होते, बस सिर्फ ये ध्यान देना होता है कि आहार संतुलित एवं पौष्टिक तत्वों से भरपूर हो और इसमें हम रोगी की पसंद और नापसंद का ध्यान रख सकते हैं। इसमें वो सभी खाद्य पदार्थ अनुमेय होते हैं जो एक सामान्य स्वास्थ्य की स्थिति में खाए जाते हैं, परंतु इसमें हम कुछ खाद्य पदार्थों को प्रतिबंधित करते हैं, जैसे बहुत तले हुए खाद्य पदार्थ, समोसे, पकौड़े, प्यूरी आदि, वसा से भरपूर खाद्य पदार्थ, क्योंकि जैसे मैंने पहले बताया कि आपको ऊर्जा की मात्रा में हम थोड़ी कमी करते हैं, तो इसलिए बहुत ज़्यादा वसा सघन खाद्य पदार्थ हम नहीं देते और बहुत मसालेदार और सुगंधित खाद्य पदार्थों का इसमें शामिल नहीं किया जाता। दूसरा आहार है संशोधित आहार। संशोधित आहार वह होता है जिसमें हम सामान्य आहार में किसी प्रकार का संशोधन करते हैं। इसमें पहला प्रकार है तरल आहार। तरल आहार जैसे नाम से ही आपको पता चल रहा है कि यह लिक्विड डाइट होती है जो तरल रूप में होती है। आ, कई स्थितियों में जैसे ज्वर की स्थिति में या सर्जरी के बाद जब रोगी ठोस आहार लेने में सक्षम नहीं होता उस स्थिति में उसे तरल आहार दिया जाता है जो रोग की स्थिति के अनुसार स्पष्ट तरल और पूर्ण तरल आहार हो सकता है। तो पहले बात करते हैं स्पष्ट तरल आहार की, जिसे हम क्लियर लिक्विड डाइट भी कहते हैं। इस तरह का जो आहार होता है वह तरल रूप में खाद्य पदार्थ प्रदान करता है। वह तरल रूप कमरे के तापमान पर स्पष्ट होता है। स्पष्ट मतलब क्लियर होता है, जिसमें कोई भी ऐसा गाढ़े तरल पदार्थ हम नहीं देते। या मूलतः जो बहुत ज़्यादा डायरिया से ग्रस्त पेशेंट होते हैं या किसी को बहुत लंबे समय के लिए कोई बीमारी हुई होती है या सर्जरी होती है या व्यक्ति को उल्टियाँ हो रही हों और एनोरेक्सिया के रोगियों को दिया जाता है। विशेष उद्देश्य इस तरह का आहार देने का होता है <clears throat> कि शरीर में निर्जलीकरण न हो, डिहाइड्रेशन ना हो और पर्याप्त मात्रा में उसको इलेक्ट्रोलाइट्स मिल सकें। यह आहार मूलतः कैलोरी और अन्य आवश्यक पोषक तत्वों में अपर्याप्त होता है, इसलिए इसको बहुत ज़्यादा दिनों तक नहीं दिया जा सकता और यह आहार प्रोटीन, कैलोरी, विटामिन और खनिज पूरकों के बिना एक से तीन दिनों के लिए पोषण का एकमात्र स्रोत नहीं होना चाहिए। यह आहार जठरांत्र मार्ग पर न्यूनतम अवशेष छोड़ता है, इसलिए यह आंतों में पाचन की आवश्यकता वाले भोजन के भार को कम करने में मदद करता है। और मूलतः यह जो स्पष्ट तरल आहार होता है, यह ट्यूब फीडिंग जो होती है या हम जो इंट्रावीनस फीडिंग होती है उसके और एक ठोस आहार या पूर्ण तरल आहार के बीच का ट्रांजिशनल फेज़ है। उसके बीच में यह हम स्पष्ट तरल आहार देते हैं। जैसे सर्वप्रथम व्यक्ति को हमने उसको नसों के माध्यम से पोषण दिया। अब जब वो मुँह के मार्ग मार्ग से खाने में सक्षम हो जाए तो शुरुआत हम स्पष्ट तरल आहार से करते हैं। और एक स्पष्ट तरल आहार पानी, कार्बोहाइड्रेट और कुछ इलेक्ट्रोलाइट से बना होता है। और आमतौर पर यह एक दिन में 400 से 500 किलो कैलोरी, 5 ग्राम प्रोटीन, लगभग नगण्य वसा और 100 से 120 ग्राम कार्बोहाइड्रेट प्रदान करता है। इसमें अनुशंसित खाद्य पदार्थ हैं स्पष्ट वसा रहित सूप और बहुत क्षीण कॉफ़ी, हल्की चाय और कॉफ़ी जिसमें दूध या मलाई नहीं पड़ी हो, छाना हुआ फलों का रस, नारियल पानी दे सकते हैं, मट्ठा और जौ का पानी, चीनी और नमक मिलाए हुए तरल पदार्थ जो एकदम क्लियर हो, और कार्बोनेटेड बेवरेजेस दे सकते हैं अगर व्यक्ति उनको पी सके, पर वो भी क्लियर हो, और ग्लूकोज़ का पानी या चूने का पानी या शहद हम इसमें दे सकते हैं।
इन तरल पदार्थों की बहुत छोटी मात्रा को नियमित अंतराल पर रोगी को दिया जाता है, जिससे कि उसको पानी और इलेक्ट्रोलाइट की कमी ना हो। अब बात करेंगे पूर्ण तरल आहार की। जब मौखिक रूप से रोगी आहार लेना लगता है और स्पष्ट तरल आहार के बाद जब उसकी और स्थिति सुधरने लगती है तो यह उसका दूसरा चरण है आहार का, जिसमें हम उसको फुल लिक्विड डाइट देते हैं। तो इसमें हम थोड़े गाढ़े तरल को शामिल करते हैं, जिसमें दूध दे सकते हैं, पतला हलवा दे सकते हैं या सब्जियों का रस दे सकते हैं। और इस आहार का उद्देश्य उन व्यक्तियों को तरल पदार्थों का एक मौखिक स्रोत प्रदान करना है, जहाँ जो ठोस भोजन पर चबाने में या निगलने में असमर्थ होते हैं। तो इसका उपयोग हम उन स्थितियों में कर सकते हैं जहाँ पर व्यक्ति को दांतों से संबंधित या मुख से संबंधित कोई परेशानी है जिसमें वो चबा नहीं सकता, तो उस केस में भी हम इस आहार का प्रयोग कर सकते हैं। और जो गैस्ट्रो इंटेस्टिनल स्ट्रक्चर्स होते हैं और या फिर गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में अगर सूजन हो या गंभीर रूप से बीमार रोगियों के लिए भी इस आहार का उपयोग किया जाता है। और पूर्ण तरल आहार लगभग 1500 से 2000 किलो कैलोरी और 55 से पैंसठ ग्राम प्रोटीन और पर्याप्त मात्रा में खनिज और विटामिन प्रदान करता है, लेकिन इसमें रेशे की मात्रा नहीं होती। और बहुत विस्तारित विस्तारित अवधि के लिए इसका उपयोग नहीं किया जाना चाहिए, परंतु स्पष्ट तरल आहार से ज़्यादा दिन के लिए हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें अनुमेय खाद्य पदार्थ वह हैं, ऐसे तरल पदार्थ जो मलाईदार हो सकते हैं, या आइसक्रीम दे सकते हैं, पतला हलवा, कस्टर्ड, छाने हुए क्रीम या सूप, गुदा युक्त रस दे सकते हैं जिसमें थोड़ा सा जो उसका पल्प हो उसको हम क्रश करके दे सकते हैं, और मिश्रित और छाना हुआ अनाज और दाल का दलिया दे सकते हैं। इसमें हम चाय, कॉफ़ी, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स दे सकते हैं, मक्खन और क्रीम से मिला हुआ भोजन दे सकते हैं जो पतला हो, और इसमें हम चीनी, शहद और नमक दे सकते हैं और बहुत हल्की सुगंध वाले खाद्य पदार्थ दे सकते हैं। अब बात करेंगे संशोधित आहार के दूसरे भाग के बारे में, जो है नरम आहार। नरम आहार एक पूर्ण तरल और सामान्य आहार के बीच का भाग है। जब व्यक्ति अच्छे से पूर्ण तरल आहार लेने में सक्षम हो और अब उसकी हालत में और सुधार होने लगे तो उस स्थिति हम उसको नरम आहार देते हैं। नरम आहार पर्याप्त रूप से पौष्टिक आहार होता है जिसकी बनावट नरम होती है, या हम इसको सॉफ्ट डाइट कहते हैं। यह सॉफ्ट जो फूड प्रोडक्ट्स होते हैं वो प्रदान करता है, जो हल्के मसाले युक्त, बहुत कम रेशे युक्त होते हैं और बहुत तेज़ मसाले और बहुत तेज़ गंध वाले खाद्य पदार्थ हम इसमें शामिल नहीं करते। और इस आहार को हम तब तक रोगी को दे सकते हैं जब तक उसकी ठोस भोजन के प्रति सहनशीलता पुनर्स्थापित नहीं हो जाती।
इस तरह का आहार शल्य चिकित्सा के बाद के मामलों में या तीव्र संक्रमण वाले जिनको सीवियर अगर इन्फेक्शन हुआ हो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट का, उन रोगियों को या चबाने की समस्या जिनको हो, जैसे दांतों में अगर दिक्कत हो, उन रोगियों को भी दे सकते हैं। और रोगी की भूख के हिसाब से, उसकी सर्जरी की कंडीशन के हिसाब से और भोजन की सहनशीलता, उसकी पिछली पोषण स्थिति और चबाने और निगलने की क्षमता के अनुसार हमें इस तरह के आहार का प्रयोग करना चाहिए। क्रियाशीलता, आयु, ऊंचाई, वज़न, लिंग और रोग की स्थिति तथा व्यक्तिगत रोगी की पोषण संबंधी ज़रूरतों के आधार पर नरम आहार 1800 से 2000 किलो कैलोरी और 55 से पैंसठ ग्राम प्रोटीन पर्याप्त मात्रा में विटामिन और खनिज लवण प्रदान करता है। इस आहार का हम अधिक अवधि तक उपयोग कर सकते हैं क्योंकि सामान्य स्वास्थ्य के लिए यह पोषण की दृष्टि से उपयुक्त होता है। इसमें अनुमेय खाद्य पदार्थ हैं नरम पके हुए परिष्कृत अनाज जैसे अच्छे से पके हुए चावल या गेहूँ के और प्रोडक्ट्स जैसे पास्ता, ब्रेड, बिस्किट, सूजी, दलिया इत्यादि। <clears throat> नरम अच्छे से पकी हुई धुली हुई दालें क्योंकि हमें रेशे की मात्रा थोड़ी कम ही रखनी होती है इसमें, और सूप दे सकते हैं। पके हुए अनाज, धुली हुई दालों की खिचड़ी दे सकते हैं और दूध और दूध से बने पदार्थ दे सकते हैं जिसमें दही, पनीर शामिल कर सकते हैं। अच्छे से पका हुआ मांस दे सकते हैं यदि व्यक्ति खाना चाहे। अच्छे से पका हुआ अंडा दे सकते हैं। नरम पकी हुई सब्जियां जैसे आलू, पालक, लौकी ये दे सकते हैं। पपीता, केला बिना छिलके के फल दे सकते हैं, बिना छिलके और बीज वाले फल दे सकते हैं जैसे आम, और नरम फल दे सकते हैं। Custard, ice cream, jelly, cake, बिना मेवे वाली पुडिंग्स, चीनी, शहद, सादी कैंडी, मक्खन, क्रीम, तेल ये सब दे सकते हैं। फलों का रस दे सकते हैं, सूप दे सकते हैं, पर इसमें भी हमें बहुत कम मसालों और आ, कम सुगंध वाले खाद्य पदार्थों का उपयोग करना चाहिए। इसमें वर्जित खाद्य पदार्थ हैं जैसे रेशा मैंने आपको बताया हमें कम मात्रा में रखना होता है, तो साबुत अनाज और साबुत दालें वो नहीं देने चाहिए। बहुत तले हुए खाद्य पदार्थ जैसे पूरी, पराठे, पकौड़े ये सब नहीं। पेस्ट्री और डेजर्ट्स नहीं दे सकते। सलाद इसमें नहीं देते हैं क्योंकि रेशे की मात्रा को कम करना होता है, इसलिए कच्ची सब्जियां नहीं देते जैसे टमाटर, ककड़ी। और भारी मसालेदार और भारी ग्रेवी युक्त भोजन जैसे सॉस, अचार ये सब नहीं इस्तेमाल करते। फिर है यांत्रिक नरम आहार, जिसको हम मैकेनिकल सॉफ्ट डाइट कहते हैं, या बेसिकली उन पेशेंट्स के लिए होती है जिन्हें निगलने में और चबाने में समस्या होती है, जैसे दांतों का ना होना या शल्य चिकित्सा की कोई स्थिति हो या दांतों में कोई आ, ऐसी स्थिति हो जो चबा ना सके, उन केस में हम मैकेनिकल सॉफ्ट डाइट देते हैं। इसमें हम अच्छे से मैश्ड या अच्छे से कुटा हुआ या पिसा हुआ भोजन देते हैं जिसमें सब्जियां, फल और नरम खाद्य पदार्थ शामिल होते हैं। इसमें भी हम तीखे स्वाद और तले हुए खाद्य पदार्थों को वर्जित रखते हैं।
अब हम विशेष आहार विधियों की बात करेंगे। ये उन रोगियों के लिए होती है जो गंभीर रूप से बीमार होते हैं और मौखिक रूप से आहार नहीं ले पाते या आप कहें कि चबा नहीं सकते, निगल नहीं सकते, उनके लिए। तो इसमें दो बेसिकली दो महत्वपूर्ण तरीके हैं, पेरेंटरल और एंटेरल। इन दोनों ही पोषण के तरीकों का उपयोग तब किया जाता है जब जो उदर हो, पेट है, वह आंशिक रूप से काम कर रहा हो, लेकिन व्यक्ति पर्याप्त पोषक तत्वों का सेवन नहीं कर सकता या उन्हें अच्छे से अवशोषित नहीं कर सकता। और पेरेंटरल पेरेंटरल और एंटेरल फीडिंग जो मेथड्स होते हैं, दोनों ही तरल खाद्य पदार्थों का उपयोग करते हैं। पहले बात करेंगे एंटेरल एंटेरल और पेरेंटरल को हम इस तरह समझ सकते हैं कि एंटेरल जो पोषण होता है इसको हम ट्यूब फीडिंग भी कहते हैं। इसमें ट्यूब के माध्यम से एक या एक आहार नली के माध्यम से आहार को सीधे पेट या आंतों में पहुंचाया जाता है। और पेरेंटरल जो पोषण होता है उसमें शिराओं के माध्यम से पोषक तत्व दिए जाते हैं। इसमें हम जो जठरांत्र मार्ग है उसका किसी भी तरह से उपयोग नहीं करते। तो पहले बात करेंगे पेरेंटरल न्यूट्रिशन की या पेरेंटरल पोषण की। आ, इसमें आ, हम जैसे मैंने अभी बताया कि शिराओं के माध्यम से व्यक्ति को पोषण देते हैं। जब जठरांत्र संबंधी मार्ग स्वास्थ्य और वृद्धि को बनाए रखने के पर्याप्त सूक्ष्म पोषक तत्व और या जल और इलेक्ट्रोलाइट के अंतर्ग्रहण, पाचन और अवशोषण में असमर्थ होता है तो पोषक तत्वों को पहुँचाने के लिए इस तरीके का उपयोग किया जाता है। अंतःशिरा पोषण की यह विधि है जिसमें हम डेक्सट्रोज, अमीनो अम्ल, विटामिन और खनिज लवण, वसा के विलयन को नसों के माध्यम से रोगी को देते हैं। लेकिन इसमें पोषक तत्व और ऊर्जा दोनों ही सीमित होते हैं, इसलिए इसका उपयोग केवल कुछ दिनों के लिए ही किया जाता है। यह दो प्रकार का होता है, टोटल पेरेंटरल न्यूट्रिशन और पार्शियल पेरेंटरल न्यूट्रिशन। टोटल में जो पूर्ण पेरेंटरल पोषण है उसमें शर्करा, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज और तरल पदार्थ सहित सभी पोषक तत्वों की आपूर्ति अंतःशिरा मार्ग से ही की जाती है। और आंशिक में केवल कुछ पोषक तत्वों को विलयन के माध्यम से प्रदान किया जाता है, जैसे डेक्सट्रोज या कुछ सॉल्ट्स को। इसकी सिफारिश केवल गंभीर स्थितियों में ही की जाती है जब बाहरी मार्ग से पर्याप्त पोषक तत्व नहीं उपलब्ध कराए जा सकते हों या बाहर मुख मार्ग से पोषण अपर्याप्त हो या असंभव हो, जैसे शॉक की स्थिति में, आघात, जलने की स्थिति में, या गंभीर रूप से कोई बीमार हो जो जिसको बिल्कुल भी पोषक तत्वों में अवशोषण ना हो रहा हो, या आंतों में कोई रुकावट हो, जिसको बहुत सीवियर डायरिया हो रखा हो जो कंट्रोल ना हो, या कोमा की स्थिति हो, या जिसकी कोई गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सर्जरी हुई हो, या जिनको बहुत ज़्यादा एक्यूट हेपेटाइटिस हो, उस स्थितियों में पेरेंटरल पोषण का उपयोग किया जाता है।
इसके विलयन की या इसका जो सॉल्यूशन होती है उसकी संरचना किस प्रकार होती है? इसमें शर्करा इस्तेमाल होती है ऊर्जा के लिए, प्रोटीन मांसपेशियों की ताकत के लिए, वसा, विटामिन, इलेक्ट्रोलाइट्स और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं। इसके पोषण संबंधी संरचना करते समय कुछ कारकों को ध्यान में रखा जाना आवश्यक है, जैसे <clears throat> वज़न में वृद्धि के बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए कि लक्ष्य वृद्धि क्या है और नैदानिक मापदंडों के अनुसार ही पोषण तत्व की पोषक तत्वों की संरचना होनी चाहिए और जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है, जो अनुशंसित मात्रा है इनकी, उनके अनुसार सेवन हो रहा है या नहीं, और विशेष स्थिति, अंतर्निहित रोग और इस रोग की गंभीरता, दृढ़ता और वर्तमान में व्यक्ति की पोषण स्थिति क्या है उसको ध्यान में रखा जाना आवश्यक है। इसमें कुछ जटिलताएँ हो सकती हैं जिसको ध्यान में दिया जाना आवश्यक है। अंतःशिरा माध्यम से पोषण देने में कभी-कभी कैथेटर जो होता है वह गलत तरीके से लग जाता है, गलत विस्थापित हो जाता है, वह ध्यान दिया जाना है। हृदय में छेद होना और थोरेसिक डक्ट जो वक्ष नलिका होती है उसमें चोट लग सकती है। कैथेटर जब डाला जाता है रोगी के शरीर में तो अगर उस समय ध्यान न दिया जाए तो संक्रमण हो सकता है या उसके प्रविष्टि के दौरान कंटामिनेशन हो सकता है। जो उसका सोल्यूशन है उसमें कंटामिनेशन हो सकता है। इलेक्ट्रोलाइट्स जो उसमें हम देते हैं उसमें असंतुलन हो सकता है। और बहुत ज़्यादा अगर हम किसी पोषक तत्व की मात्रा रख रहे हैं, खासकर सूक्ष्म पोषक तत्वों की, तो उसकी रक्त में जो स्तर है वह बहुत ज़्यादा हो सकता है या बहुत कम हो सकता है, कम देने की स्थिति में, जिसमें कैल्सीमिया और फॉस्फेटीमिया, कैल्शियम और फास्फोरस का स्तर ज़्यादा या कम हो सकता है। और कुछ माइक्रो जो न्यूट्रिएंट्स हैं जिसमें सूक्ष्म खनिज हैं और आवश्यक वसीय अम्ल जो एसेंशियल फैटी एसिड्स हैं उनकी कमी हो सकती है शरीर में, इस तरह का पोषण अगर हम लंबी अवधि तक देते हैं। एंटरल न्यूट्रिशन के बारे में बात करें तो यह उन रोगियों को पर्याप्त पोषण प्रदान करने की विधि है जिसमें मौखिक रूप से जब रोगी पोषण नहीं ले पाता। इसकी शुरुआत तब की जाती है जब आंतें आंशिक रूप से काम कर रही हों पर मुख से रोगी खाना ना ले पा रहा हो, तो उस स्थिति में यह पोषण प्रदान करने का सबसे अधिमान अधिमानित तरीका है और इसके दुष्प्रभाव पैरेंटरल न्यूट्रिशन के कंपैरिजन में कम हैं, कम गंभीर हैं और कम सीमित हैं और सीमित हैं। उन स्थितियों में जैसे एनोरेक्सिया या निगलने और चबाने का विकार हो, आ, आ, किसी को चयापचयी संबंधी दिक्कत हो, कोमा हो, इन सब स्थितियों में पेरेंटरल न्यूट् वह स्थितियाँ हैं जिसमें इस तरह के पोषण की आवश्यकता होती है। इस तरह के पोषण को आमतौर पर ट्यूब फीडिंग के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इसमें ट्यूब के माध्यम से खाना दिया जाता है। ये कई प्रकार का हो सकता है, ट्रांस ओरल मौखिक अंतर्ग्रहण, ट्रांसनेज़ल नाक के माध्यम से देना या फिर पेट के माध्यम से देना। इसके कई सारे लाभ हैं, जैसे निवेशन में आसान है और इसमें चयापचयी और संक्रामक जटिलताएँ कम है। इसमें आंतों की समग्रता और गतिशीलता का संरक्षण होता है। इसमें पेट की गुहा या परिसंचरण में बैक्टीरिया के स्थानांतरण में कमी होती है। अधिक पूर्ण पोषक तत्व, सूक्ष्म तत्व और लघु श्रृंखला वसी अम्ल तथा रेशा प्रदान करता है और अग्नाशय और पित्त स्राव को बढ़ावा देता है। यह चूँकि यह जठरांत्र मार्ग को ही खाना देने, खाना जब हम देते हैं तो मुख के मार्ग से मार्ग से या नाक के मार्ग से या सीधे पेट में हम नली का इस्तेमाल करते हैं तो इसमें जठरांत्र मार्ग के माध्यम से ही व्यक्ति पोषक तत्व अवशोषित करता है जो लाभकारी होता है। इसमें हम इस तरह के सूत्र का जो चयन करते हैं उसके सोल्यूशन का वह किस प्रकार करते हैं, जिसमें हम रोगी की चयापचयी संबंधी आवश्यकताओं का ध्यान रखते हैं, उसके जठरांत्र पथ की स्थिति क्या है यह ध्यान रखते हैं, उसकी पोषण सूत्र की विशेषताएँ और उसकी संरचना क्या है और लागत प्रभावशीलता का ध्यान रखते हैं। परंतु इस प्रकार के पोषण में भी कुछ जटिलताएँ हो सकती हैं, जैसे कभी जो ट्यूब हमने दी है जिसके माध्यम से हम खाना दे रहे हैं उसमें रुकावट हो सकती है, उसमें रिसाव हो सकता है या समस्याएँ हो सकती हैं। कभी निवेशन में समस्याएँ आ सकती हैं, जैसे ट्यूब हिल सकती है, उसका विस्थापन हो सकता है, उसमें संदूषण हो सकता है, संक्रमण हो सकता है। कई सारी जठरांत्रीय जटिलताएँ आ सकती हैं, जैसे व्यक्ति के नली द्वारा आहार देने में कई बार व्यक्ति उस उस खाने के बाद उसको दस्त हो सकते हैं या उल्टियाँ, कब्ज़ हो सकती है, पेट में सूजन हो सकती है।